अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ zinger fries banane ki recipe, जो कि हम घर में बहुत ही आसानी से मौजूद चीज़ों से बना सकेंगे और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और बिल्कुल भी ये नरम नहीं पड़ेंगे और ज़्यादा हार्ड भी नहीं होंगे। तो चलें चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। यहाँ पे मैंने लिए हैं मीडियम साइज़ के तीन आलू। इन्हें अच्छे से वॉश कर लेना है। पहले वॉश करने से इन पर जितनी डस्ट होगी वो ख़त्म हो जाएगी और फिर हमने इनको पील ऑफ कर लेना है। पील ऑफ करने के बाद हमने इनके स्लाइसेस कर लेते हैं। इनके स्लाइसेस जो हैं हमने बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं करने हैं और बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं करने हैं, क्योंकि हमने इनके ऊपर कोटिंग करनी है और कोटिंग के दौरान फिर ये ठीक से अंदर तक पकेंगी नहीं और इनकी कोटिंग जो है वो ज़्यादा रेड हो जाएगी। इनको इस तरह से स्लाइसेस में कट करने के बाद, इनको fries की शेप में कट करने के बाद इसके ऊपर मैंने वन टीस्पून जो है वो ऐड किया है नमक और इनको फाइव मिनट्स के लिए हमने छोड़ देना है। तो फाइव मिनट्स का रेस्ट लेने के लिए इनको मैंने रख दिया था साइड पे और इतनी देर में मैंने रेडी कर ली थी मैदे की कोटिंग। ये ऑल पर्पज़ फ्लोर है, यानी एक कप मैदा लिया मैंने, उसमें मैंने ऐड किया है वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून मैंने इसमें ऐड किया है धनिया पाउडर और साथ में ज़ीरा पाउडर और वन टीस्पून मैंने इसमें ऐड की है कुटी लाल मिर्च और साथ में इसमें मैंने ऐड की है सुरख लाल मिर्च, यानी कि वो हाफ़ हाफ टी स्पून थे और दोनों मिलाकर वन टीस्पून हो गया। यहाँ पे मैंने लिया है एक अंडा। अंडे को बाउल में तोड़ने के बाद इसको मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है। अब हम fries के ऊपर कोटिंग करेंगी मैदे की और साथ में अंडे की, तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और क्रिस्पी से हमारे जो fries हैं वो बनकर रेडी होंगे। अब हमने करना क्या है, नमक जो है वो अब हटाना है सबसे पहले आलूओं से और उनको वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद इन्हें अच्छे से ड्रेन आउट कर लेना है और उनका पानी ड्राई कर लेना है। फिर हमने सबसे पहले इसको मैदे में कोट करना है। मैदे में कोट करने के बाद इसको हमने अंडे में डिप करना है और दोबारा से इसके ऊपर मैदे की कोटिंग करनी है। जब हम दोबारा से इसके मैदे की कोटिंग करेंगे तो हमने इसको अच्छे से प्रेस करना है ताकि जो मैदा है वो इसके ऊपर से हटे ना और बहुत ज़्यादा मैदा भी जो है इसके ऊपर ना लगे। इस तरह से फिर हमने वन बाय वन सारे जो fries हैं उनको रेडी कर लेना है और इनको हम जब फ्राई करेंगे तो टू बैचेस में फ्राई करेंगे। इनको हमने सबको एक ही साथ ऐड नहीं करना है। अगर हम इनको एक ही साथ ऐड करेंगे तो ये जुड़ जाएंगे और फिर अच्छे से ये फ्राई भी नहीं होंगे और इनकी जो कोटिंग है वो भी सेपरेट हो जाएगी। तो इस तरह से मैंने इनको एक एक करके सारा रेडी कर लिया था। टाइम कंज्यूम होगा थोड़ा सा, लेकिन ये है कि काम जो है वो बहुत परफेक्टली हो जाएगा। यहाँ पे एक कढ़ाई मैंने ली, कढ़ाई में मैंने ऑयल ऐड किया। ऑयल को मैंने जो था वो गुनगुना गर्म किया था, बहुत ज़्यादा गर्म मैंने नहीं किया है, क्योंकि अगर मैं बहुत ज़्यादा ऑयल को गर्म कर लेंगी तो फिर ये जो हमारे fries हैं वो जल जाएंगे और अंदर से पकेंगे नहीं। हमें इनको लो से मीडियम, मीडियम नहीं करेंगे बल्कि हम लो फ्लेम पर हमें इसे कुक करना है, इसको फ्राई करना है। इस तरह से वन बाय वन जिस तरह मैं ऐड कर रही हूँ इसी तरह से ऐड करते जाना है और ऐड करके हमने बिल्कुल इसका लो फ्लेम रखना है और इसको पकने के लिए छोड़ देना है। इस तो तकरीबन हम पाँच मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे, फिर इसको हम हिलाएंगे। जब हम हिलाएंगे तो हमें नज़र आएगा कि इसके ऊपर जिस तरह से zinger की होती है कोटिंग वो होना शुरू हो गई, यानी वो पक कर उसकी शेप आना शुरू हो गई है। तो हम इसको मज़ीद थ्री टू फोर मिनट्स के लिए फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे और इसके ऊपर फिर गोल्डन सा कलर आना शुरू हो जाएगा, तो फिर हम इसको डिश आउट कर लेंगे। इस तरह से इसके ऊपर ये गोल्डन ब्राउन कलर जो है वो आ गया है, इसे हम डिश आउट कर लेंगे अब। और फिर मैंने इसमें अपना दूसरा बैच जो था वो ऐड कर दिया था। तो दूसरा बैच ऐड करके उसे भी मैंने इसी तरीके से पकाया था फाइव मिनट्स के लिए इसको, और फ्राई किया था ऑयल में। और फिर फाइव मिनट्स के बाद उसको हिलाना शुरू किया। हिलाने के बाद उसको थ्री टू फोर मिनट्स के लिए मज़ीद पकने के लिए रख दिया था और फिर मैंने उनको भी डिश आउट कर लिया था। तो इस तरह जी देखें, मैंने एक प्लेट ली, प्लेट में मैंने नीचे टिश्यू पेपर रखा ताकि जितना भी ऑयल है सारा इसके अंदर जज़ब हो जाए और एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। अब fries को मैंने डिश आउट कर लिया है। आपको नज़र आ रहा है कि इनका कलर जो है वो कितना अच्छा आया है, गोल्डन ब्राउन सा। और इसको हम मैं अगर तोड़ूँ तो ये अंदर से बिल्कुल पके हुए हैं, बिल्कुल भी ये कच्चे नहीं हैं, बहुत आराम से पक गए हैं। बस यह है कि हमने ये ख्याल रखना है कि जो हमारा फ्लेम है वो लो होना चाहिए, इसको मीडियम या हाई हमने नहीं करना है। और ये देखें इस तरह से अगर हम इनको रगड़ें तो भी ऊपर से ये कोटिंग नहीं उतरेगी और बहुत कुरकुरे बनकर रेडी होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना।